Hello friends, Supriya kitchen TV पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज का रेसिपी देख लेते हैं। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है। तो चलिए देख लेते हैं इसके लिए क्या क्या लगता है और इसे कैसे बनाया जाता है वो भी देख लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे पहले शिमला मिर्च लिया हुआ है चार, तो आप मैंने यहाँ पे हरे वाले लिया हुआ है, आपके घर में जो अवेलेबल है वो ले सकते हैं आप। देखिए इसे हमें कट करना है। कट करने के बाद इसका अंदर का जो भी है उसे सारा निकालना है। देखिए सिर्फ ऊपर का हिस्सा ही कट करना है, पूरा नहीं कट करना है। तो आज यहाँ पे bharva shimla mirch बनाने जा रहे हैं तो इसलिए मैंने यहाँ पे ऊपर का हिस्सा ही कट कर रही हूँ। और इसका जो अभी है उसे भी निकाल लेती हूँ। धीरे से अच्छे से चाकू से निकाल लीजिए, चाहे तो आप चम्मच से भी निकाल सकते हैं वो अंदर का। देखिए मैंने यहाँ पे सारे अच्छे से कट कर लिया हुआ है, तो देख सकते हैं यहाँ पे कट करने के बाद इसे हमें साइड में रख लेते हैं और आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। इसे हमें बाद में यूज़ करना है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे दस से बारह लहसुन की कलियाँ लिया हुआ है, तो इसे हमें एक मिक्सर जार में डाल लेती हूँ। और उसके बाद मैंने यहाँ पे दो से चार हरी मिर्च लिया हुआ है, थोड़ा सा फीकी वाली है तो इसीलिए मैंने यहाँ पे ज़्यादा लिया हुआ है। अगर आपके पास तीखे वाले है तो थोड़ा सा कम ही इस्तेमाल कीजिएगा। और उसके बाद थोड़ा सा धनिया पत्ता। तो चलिए अब इसे हमें ग्राइंड कर लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे इसको चटनी जैसा बना लिया हुआ है, देख सकते हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पे दो आलू को उबाल कर लिया हुआ है और इसे यहाँ पे मैश करके लिया हुआ है। इस आलू में हमने जो चटनी बना के रखा था हरी मिर्च का, तो इसे हमें दो चम्मच जितना जो है मैं यहाँ पे ऐड कर लेती हूँ। हरी मिर्च डालने के बाद थोड़ा सा इसमें हम मसाले वगैरह ऐड कर लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे एक आधे छोटे चम्मच जितना जो है जीरा पाउडर डाला हुआ है और उसके बाद एक छोटी चम्मच जितना जो है गरम मसाला और उसके बाद थोड़ा सा हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल लेते हैं। देखिए ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप अपने हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं। और थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी ऐड कर लेते हैं और यहाँ पे नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। और अभी सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेते हैं पूरी तरीके से। देखिए अच्छे से मसालों को वगैरह आलू में मिला लीजिए। देखिए आज हम यहाँ पे आप चाहे तो इसमें पनीर भी ऐड कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे आलू की स्टफिंग बनाने लिया हुआ है। स्टफिंग के लिए आप चाहे तो इसमें पनीर या चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए हमारा स्टफिंग का मसाला जो भी तैयार हो चुका है। तो चलिए अभी हम शिमला मिर्च में अच्छे से इसमें भर लेते हैं। देखिए आप जितना उसमें भरना चाहते हैं उतना आप डाल सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे अच्छे से भर भर के ऐड कर लेती हूँ। देखिए थोड़ा सा अच्छे से प्रेस करते हुए अंदर तक अच्छे से सारा एक एक करके मैं यहाँ पे पहले भर लेती हूँ। देखिए पहला थोड़ा थोड़ा डाल लेती हूँ और बाद में अच्छे से इसे स्टफिंग कर लेती हूँ। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है, बहुत ही मसालेदार और मज़ेदार भी है, आपको बहुत ही पसंद आएगा। घर में कुछ बनाने के लिए नहीं है, सिर्फ आलू और शिमला मिर्च है तो आप ऐसा बना सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया है ना, कितना इजी तरीके से आप बना सकते हैं। मैं यहाँ पे चार ही बना रही हूँ दो लोगों के लिए। आप चाहे तो आपके घर में ज़्यादा लोग हैं तो आप ज़्यादा भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
आप इसे रोटी, चपाती या किसी चावल के साथ वगैरह सर्व कर सकते हैं। तो स्टफिंग जो बचा हुआ है मेरा तो इसे हम ग्रेवी के लिए रख लेती हूँ। और उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बेसन लिया हुआ है ताकि इसके ऊपर थोड़ा सा लग सके, ताकि आप जब पकाते समय जो अंदर का मसाला है वो बाहर ना आ जाए, इसीलिए ग्रेवी ना बन जाए, इसीलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बेसन लगा लेती हूँ इसको चारों को अच्छे से थोड़ा सा। देखिए अच्छे से सेट कर लीजिए इसे। बेसन लगाने के बाद देखिए मैंने यहाँ पे चारों को पूरी तरीके से अच्छे से लगा लिया हुआ है। तो इसे हमें साइड में रख लेते हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक कटोरी में आधा कटोरी जितना जो है दही लिया हुआ है, तो दही का ग्रेवी बनाने वाली हूँ मैं यहाँ पे। और उसके बाद थोड़ा सा जो हमने हरी मिर्च की चटनी बचा कर रखा था तो इसमें हम ऐड कर लेते हैं वो भी। और एक छोटी चम्मच जितना जो है शिमला मिर्च पाउडर, देखिए उसके बाद एक छोटी चम्मच जितना जो है धनिया पाउडर ऐड कर लेते हैं, थोड़ा सा गरम मसाला। और उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी ऐड कर लेती हूँ। और सभी चीज़ों को फिर से अच्छे से मिला लेते हैं। अब इसे आप दही में मिलाएंगे तो आपका दही जो है डालने के बाद फटेगा नहीं, इसीलिए मैंने यहाँ पे सभी मसालों को पहले से ही दही में ऐड कर लेती हूँ। आपको तड़के में वगैरह डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। देखिए उसके बाद मैंने यहाँ पे गैस पर पैन रखा हुआ है, एक कढ़ाई। तो कढ़ाई में यहाँ पे जो शिमला मिर्च लिया था तो इसे हमें थोड़ा सा रोस्ट करना होगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पे पहले इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेती हूँ, रोस्ट कर लेती हूँ। देखिए थोड़ा सा हम इसके ऊपर तेल डाल लेते हैं और कढ़ाई गर्म है तो इसलिए मैंने यहाँ पे तेल डालकर अच्छे से इसे चारों ओर से थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं। देखिए धीरे धीरे से अच्छे से चारों ओर से फ्राई करना होगा इसे रोस्ट। देखिए अलटते पलटते हुए देखिए बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से और टेस्टी भी बनता है। पहले से आप इसे ऐसे रोस्ट करेंगे तो देखिए अच्छा सा ये पक चुका है, थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो चुका है। और फिर से उसी कढ़ाई में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा तेल डालकर एक छोटी चम्मच जितना जो है जीरा ऐड कर लेती हूँ। और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक प्याज को भी कट कर लिया था तो इसे भी ऐड कर लेती हूँ और इसे भी अच्छे तरीके से थोड़ा सा पका लेती हूँ। और उसके बाद एक टमाटर को भी बारीक सा कट कर लिया था तो इसे भी ऐड कर लेती हूँ। देखिए मैं यहाँ पे टमाटर एक ही लिया क्योंकि मैं यहाँ पे दही का इस्तेमाल कर रही हूँ तो थोड़ा सा खट्टा बनता है, तो दोनों मिलाएंगे तो ज़्यादा खट्टा हो जाएगा, इसीलिए मैंने यहाँ पे एक ही टमाटर का इस्तेमाल किया। आप चाहे तो टमाटर का प्यूरी भी बना सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और नमक ऐड कर लेती हूँ। नमक आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से पकने देते हैं। देखिए सभी चीज़ें अच्छे से पकने के बाद जो हमने मसाला स्टफिंग के लिए बनाया था तो थोड़ा सा बच गया था ना, तो इसके अंदर डाल लेते हैं उसे भी। देखिए अच्छे से सभी चीज़ों को मिलाने के बाद जो हमने दही का पेस्ट बना के रखा था तो पेस्ट को भी अच्छे से इसमें डाल लेते हैं। देखिए दही का पेस्ट डालते समय आप गैस फ्लेम को एकदम लो कर दीजिएगा और अच्छे से इसे भी मिला लीजिए। मिलाने के बाद थोड़ा सा बच गया था तो मैंने यहाँ पे पानी डालकर अच्छा सा बना लिया हुआ है डालकर। देखिए आपको थिक चाहिए या थोड़ा सा पतला चाहिए देखकर आप यहाँ पे पानी इस्तेमाल कर सकते हैं, ग्रेवी ज़्यादा या कम। तो चलिए अब इसे हमें पकने देते हैं दो से पाँच मिनट के लिए ताकि अच्छा सा तेल छूट सके सब्जियों में से। देखिए अच्छा सा तेल भी छूट चुका है, ग्रेवी भी बहुत ही बढ़िया तरीके का स्मेल भी आ रहा है सभी मसालों का, देख सकते हैं। देखिए चलिए अब जो हमने शिमला मिर्च बना के रखा था स्टफिंग करके तो इसके अंदर डाल लेते हैं इसे।
देखिए अच्छे से इसे डाल लीजिए। डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से मिला लीजिए इसे यहाँ पे। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा, ताकि सभी को ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी, इजी तरीके की रेसिपी बनाने के लिए मिले। चलिए अब इसे फिर से हमें ढककर अच्छे से पाँच से छः मिनट तक पका लेते हैं, ताकि जो शिमला मिर्च अच्छे से पक सके, ग्रेवी भी अच्छे से थोड़ा सा गाढ़ा हो सके। देखिए हमारा जो शिमला मिर्च, bharva shimla mirch जो है बन के रेडी हो चुका है। कितना टेस्टी लग रहा है ना, बढ़िया सा स्मेल भी आ रहा है। देखिए अभी भी शिमला मिर्च थोड़ा सा पका नहीं है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ऐसे ही दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लेती हूँ। देखिए हमारा वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और हमारा चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, ताकि ऐसे ही ईजी और सिंपल तरीके की रेसिपी आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ईजी है बनाना।